नमस्ते, नमस्कार प्यारे बच्चों, गुड आफ्टरनून, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय हिंद, जय भारत। सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है आपके प्यारे से परिवार Teaching by Rojgar with Ankit में। कैसे हैं सभी बच्चे? उम्मीद करती हूँ एकदम बढ़िया, एकदम मस्त, एकदम जबरदस्त होंगे आप लोग। तो चलिए भाई बच्चों आ जाइए जल्दी से, अभी आपकी क्लास चल रही थी इसीलिए क्लास थोड़ा देर से लाइव हुई है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, आ जाइए, क्लास को कर देते हैं फिर शुरू। प्रिया तिवारी आ चुकी हैं, अंतिमा आ चुकी हैं, कंचन आ चुकी हैं, स्मृति आ चुकी हैं, मोहम्मद मुर्ताजा आ चुके हैं, धीरज सागर आ चुके हैं, शैली आ चुकी हैं। बेटा सभी प्यारे बच्चों का दिल से स्वागत मैं करती हूँ। तो चलिए भाई क्लास को शुरू करते हैं। बस एक बात आप मुझे बता देंगे कि क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हो? आप लोगों को आवाज़ आ रही है क्या मेरी? अगर हाँ तो जल्दी से थम्स अप कर दीजिए, ठीक है। अगर सभी बच्चे मुझे सुन पा रहे हैं भाई, गुड आफ्टरनून शालू, अर्चना, विपिन, आलोक, पलक, सब लोग मुझे सुन पा रहे हैं बेटा, तो जल्दी से थम्स अप कर दीजिए, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि भाई सब कुछ सही है, क्लास सही चल रही है, अब हमें स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है। चलो तो भाई अंगूठे मिलने शुरू हो चुके हैं आप लोगों के, प्रिया, सलोनी, शैली, आलोक, बहुत बढ़िया, आ जाओ। तो चलिए भाई सीटेट का पीवाईक्यू क्वेश्चंस आप लोगों के सामने आने वाले हैं लेवल सेकंड के लिए। तो आप जानते हो लेवल सेकंड में आपको बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स तीनों आते हैं। तो आज हम वो पढ़ने वाले हैं कि अब तक बायोलॉजी के अंदर जितने भी एनिमल हैं या नॉर्मली प्लांट हैं उनसे क्वेश्चन कैसे बने हैं, ठीक है। जैसे कि आपका बैक्टीरिया से कैसे क्वेश्चन बन गया था, आपका ईस्ट से कैसे क्वेश्चन बन गया, कई बार पक्षी के बारे में क्वेश्चन आ जाता है, कई बार मछलियों के बारे में आ जाता है। ऐसे क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं, ठीक है। तो किसी प्रॉपर टॉपिक से ना होकर आप लोगों का आज का जो सेशन होने वाला है वो होने वाला है पेड़ पौधे और जंतुओं के बारे में, कि पेड़ पौधों से कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं और जंतुओं से कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए बेटा करते हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत इजी है, आराम आराम से आपको सारी चीजें करनी है, ठीक है। जैसे भाई एक क्वेश्चन हमें देखने को मिला था, निम्नलिखित में से कौन से विशिष्ट लक्षण पर्वतीय क्षेत्रों के वृक्षों के हैं। तो भाई पादपों के बारे में एक क्वेश्चन आ गया था, प्लांट्स के बारे में आपको ये क्वेश्चन पूछ लिया था कि पर्वतीय क्षेत्र पर जो पौधे होते हैं, कभी तुम घूमने गए हो कुल्लू मनाली, शिमला, ठीक है, और उत्तराखंड या हिमाचल की तरफ कभी तुम घूमने गए हो, तो वहां जो पेड़ तुम्हें दिखते हैं पर्वतीय क्षेत्रों के, उनमें क्या विशेषताएं तुम्हें देखने को मिलती है, ये पूछ रहा है। तो देखते हैं पहले, तिरछी शाखाएं होती हैं, सुईनुमा पत्तियां होती हैं, मोम जैसा मोटा तना होता है या लंबी गहरी जड़ें होती हैं। जल्दी से बताएं क्या स्टेटमेंट है जो सही हो सकता है पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले वृक्षों के बारे में। Which of the following are the specific characteristic of the tree of mountainous region? Oblique branches, needle like leaves, waxy stem, long deep roots. जल्दी बताएं क्या होगा। ए आंसर बच्चे बता रहे हैं, बहुत बेहतरीन बेटा, बिल्कुल तिरछी तिरछी शाखाएं होती हैं और बेटा सुई जैसी पत्तियां होती हैं नुकीली, जिससे कि बर्फ उन पर टिके ना, क्योंकि बर्फ पड़ती है पर्वतीय क्षेत्रों पर तो बर्फ उन पर टिके ना, इसीलिए ये दोनों स्टेटमेंट सही है। तो पहला तथा दूसरा, पहला ऑप्शन जो है वो आप लोगों का सही हो जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही है। अच्छा मैम, मोम जैसी मोटी परत या मोम जैसा मोटा तना, ये कौन से क्षेत्र के पौधों की क्वालिटी होती है? तो आप बताओगे ये पाए जाते हैं बेटा रेगिस्तानी पौधों के अंदर। जो रेगिस्तानी पौधे होते हैं, रेगिस्तान में जो पौधे उगते हैं, उनका जो तना है उस पर पाई जाती है मोटी मोम की परत। ठीक है, अब ये मोटी मोम की परत क्या काम करती है? वाष्पोत्सर्जन को रोकती है बेटा। किसकी क्रिया को रोकती है? वाष्पोत्सर्जन को रोकने के लिए। ट्रांसपायरेशन, ट्रांसपायरेशन की क्रिया होती है, उसको रोकने के लिए होती है इनके ऊपर मोटी मोम की परत प्यारे बच्चे। तो अगली बार आपको क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में कि जो रेगिस्तानी क्षेत्र के पौधे हैं उनकी क्या विशेषताएं हैं, तो आप बता दोगे वैक्सी स्टेम, यानी मोटी मोम की, मोम का जो तना है वैसी उनके ऊपर परत होती है। ठीक है, तो ये ये वाला चीज भी आपको दिमाग में रखनी है। अच्छा, लंबी गहरी जड़ें, ये भी आपके रेगिस्तानी पौधों की ही क्वालिटी होती हैं, ये भी रेगिस्तान में पाए जाने वाले पौधों की क्वालिटी है, क्योंकि इनकी जड़ें पानी की खोज में, भाई पानी की कमी है रेगिस्तान में, तो पानी की खोज में जमीन की गहराई में चली जाती है इन पौधों की जो जड़ें होती हैं। तो ये दोनों विशेषताएं रेगिस्तानी पौधों की हो जाती हैं। ठीक है, हाँ जी, रेगिस्तान में जो पौधे होते हैं जैसे नागफनी हो गया आप लोगों का कस, ठीक है, जैसे कि आप लोगों का एक बोल देते हो ना कैक्टस का प्लांट जो होता है, कैक्टस, वो हो गया प्यारे बच्चे, ये रेगिस्तानी पौधों के एग्जाम्पल होते हैं। क्लियर? हाँ, अब आ जाओ अगले प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं भाई। दूसरा प्रश्न, ये भी आपको पौधों के बारे में पूछ लिया, वनों के बारे में ही पूछ लिया। ठीक, देखो वनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? भाई वनों की जब बात करते हैं, घना जंगल जो होता है उसकी विशेषता क्या नहीं है? वन अपरदन वन मृदा के अपरदन को रोकते हैं, वन अपने आसपास के क्षेत्रों में अच्छी वर्षा कराने में सहायक होते हैं, वन जलवायु चक्र तथा वायु की गुणवत्ता पर प्रभाव डालते हैं। वन जो होते हैं, एक वन में वृक्ष वनस्पति की सबसे ऊपरी और झाड़ सबसे निचली परत होती है। तो आपको पूछ रहा है कि कौन सी सत्य बात नहीं है, ये बता दो, कौन सी सत्य बात नहीं है पौधों के बारे में, वनों के बारे में कौन सी सत्य बात नहीं है। तो भाई हम पहला देखें, बिल्कुल सही बात है भाई, जब भी जहां पर भी पेड़ होते हैं, पेड़ों की जड़ें मिट्टी को बांध कर रखती हैं, तो पेड़ जो होंगे वो मिट्टी के अपरदन को रोकते हैं, बिल्कुल सही बात। फिर है वन अपने आसपास के एरिया के लिए भी अच्छे होते हैं क्योंकि बारिश करते हैं। जब भी तो हम बोलते हैं भाई पेड़ लगाओ पेड़ लगाओ, जितने ज्यादा पेड़ लगेंगे उतना ही ज्यादा वर्षा होगी। क्यों? क्योंकि पेड़ों से, पेड़े जो पेड़ होते हैं वो मिट्टी से पानी को सोखते हैं और उस पानी को वापस वाष्पोत्सर्जन की क्रिया द्वारा एटमॉस्फेयर में पहुंचा देते हैं। एटमॉस्फेयर में वो पानी वाष्प के रूप में बादलों में पहुंचेगा और बादल फिर उसको वर्षा के रूप में नीचे गिराएंगे। तो ये वाली बात भी बिल्कुल सही है। वन जलवायु चक्र को बनाए रखते हैं, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा अगर वनों के बारे में बात करें। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट सत्य नहीं है, तो भाई फोर्थ जो है वो सत्य नहीं है प्यारे बच्चों। क्लियर? सिंपल सी बात, बढ़िया सा क्वेश्चन था, इजी था, करके आ जाते आप लोग, चारों स्टेटमेंट पढ़ते अपने आप करके आ जाते, बिल्कुल सही बात। अब एक क्वेश्चन और बन सकता है यहाँ से, क्या कि मैम जी ये जो सबसे ऊपरी परत वृक्ष, वृक्ष तो तुम जानते ही हो पेड़ होते हैं, है ना। अच्छा झाड़ लिखा हुआ है यहाँ, झाड़, झाड़ यानी कि श्रब्स। तो कई बार एग्जाम में ऐसे आ जाता है क्वेश्चन कि कौन झाड़ का उदाहरण है, कौन शाक का उदाहरण है। एक होता है शाक जिसको बोलते हैं हर्ब्स इंग्लिश में, और एक होता है प्यारे बच्चे झाड़ या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं श्रब्स इंग्लिश में। इनके एग्जाम्पल आ जाते हैं आपको। तो अगर हम झाड़ की बात करते हैं तो झाड़ की कैटेगरी में कौन कौन आता है बेटा? कॉटन का प्लांट देखा है, कपास का पौधा आपने बेटा, आप लोगों का रोज गुलाब का पौधा देखा है आप लोगों ने, बिल्कुल। गुड़हल आप लोगों का, गुड़हल का पौधा तुमने देखा होगा, हिबिस्कस, गुड़हल तुम लोगों ने देखा होगा, हिबिस्कस। बेटा तुलसी जी का पौधा, तुलसी हो गई, ठीक है। जैस्मीन का पौधा हो गया, जैस्मीन। ये सब एग्जाम्पल है किसके? ये सब एग्जाम्पल होते हैं श्रब के, यानी कि झाड़ के। शाक के पूछ ले तो गेहूं का पौधा हो गया बेटा, है ना, गेहूं हो गई, मक्का का पौधा हो गया प्यारे बच्चों। आप लोगों का जैसे कि आप छोटी छोटी झाड़ियां देखते हो, टमाटर का प्लांट हो गया, टोमेटो प्लांट बोल देते हो जिसको, टमाटर का पौधा हो गया। ये सब ये सब किसके एग्जाम्पल होते हैं? शाक के। चलो तो भाई आगे बढ़ लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
ऊंट को रेगिस्तान की पारिस्थिति, ये एनिमल्स यानी ऊंट के बारे में पूछ लिया है। ऊंटों को रेगिस्तान की परिस्थितियों में जीवित रहने के लिए निम्न में से कौन से अनुकूलन मदद करते हैं? हाँ, लेवल टू के लिए ही है प्यारे बच्चे, ठीक है, क्योंकि जो स्पेसिफिक सब्जेक्ट स्पेसिफिक आता है ना वो लेवल टू में ही आता है आपको। लेवल वन में तो ईवीएस के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो तो आओ बेटा, अब बताओ जो ऊंट होता है, ऊंट रेगिस्तान में रहता है भाई, रेगिस्तान का जहाज भी बोलते हैं ऊंट को, आपको पता है, ठीक है। अब ये ये ईवीएस में आ सकता है क्वेश्चन कि रेगिस्तान का जहाज किस जानवर को बोलते हैं, ऊंट को बोलते हैं। अब ऊंट अच्छे से रेगिस्तान में सरवाइव कर सकता है तो कारण क्या है बताओ? उसकी टांगे लंबी होती हैं, वो बहुत मूत्र त्याग करते हैं, वो बहुत पसीना बहाते हैं, उनकी लीद आर्द्र होती है। जल्दी बताओ कि जो ऊंट है वो रेगिस्तान में सरवाइव कर जाता है कौन सी क्वालिटी के कारण? ए ऑप्शन बिल्कुल सही बेटा, उसकी टांगे लंबी होती हैं इसीलिए वो क्या कर सकता है, रेत में अच्छे से चल सकता है। उसके पैर के पंजे भी तुमने देखे होंगे अलग ही बनावट के होते हैं जिससे वो रेत में धंसता नहीं है, ठीक। अब देखो जो ऊंट होता है ना बेटा, ऊंट कई दिनों तक बिना पानी के भी रह सकता है। ऊंट जो होता है वो कई दिनों तक बिना पानी के भी रह सकता है प्यारे बच्चे, बिना पानी के रहता है ऊंट। तो ऐसा क्यों करता है? तो बेटा ऊंट जो होती है उसकी जो डिसेंडिंग लाइन होती है, यानी ऊंट की जो डिसेंडिंग लाइन होती है, अब ये क्या होता है मैम जी डिसेंडिंग लाइन, पहले लिख लो फिर बताती हूँ। ऊंट की जो डिसेंडिंग लाइन होती है ना वो लंबी होती है, ठीक है। ऊंट की डिसेंडिंग लाइन कैसी होती है बेटा, लंबी होती है। अब ये डिसेंडिंग लाइन एक पार्ट है बेटा, किसका पार्ट है? आप लोगों के किडनी का पार्ट है, ऐसा लिख लो, ठीक है। अभी के लिए ऐसा लिख लो कि ये किसका पार्ट है, आपके गुर्दों का भाग है। तो ऊंट के जो गुर्दे हैं ना, ऊंट के गुर्दों गुर्दों में जो नेफ्रॉन होते हैं, छन्नी जो मूत्र को छानती है, उनमें होता है डिसेंडिंग और असेंडिंग लाइन। तो ऊंट की डिसेंडिंग लाइन लंबी होती है जिससे ऊंट के अंदर पानी ज्यादा ज्यादा स्टोर होता है। तो ऊंट की जो डिसेंडिंग लाइन है ना, ऊंट इसमें जल का संचय कर सकता है प्यारे बच्चे। क्या करता है इसमें? जल संचय करता है। अब जल का संचय कर लेता है तो इसी से उसके शरीर में पानी की पूर्ति होती रहती है, इसीलिए ऊंट के पानी पिए बिना कई दिनों तक जिंदा रह सकता है। तो ये भी पूछ सकता है आपको। दूसरा, आपने ऊंट देखा है, ऊंट का कुबड़ सा निकला होता है। तो ऊंट का जो कुबड़ होता है बेटा, ऊंट का कुबड़ क्या काम करता है? तो ऊंट के कुबड़ में एक तो चर्बी जमा होती है बेटा, चर्बी जमा करता है ऊंट अपने कुबड़ के अंदर, और अतिरिक्त खाना भी उसका रहता है, ठीक है। एक्स्ट्रा एनर्जी या अतिरिक्त ऊर्जा जो होती है वो भी जमा होती है ऊंट के कुबड़ के अंदर। तो ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि ऊंट का जो कुबड़ होता है, ठीक है, क्लियर। हाँ, तो कुबड़ में चर्बी और एक्स्ट्रा एनर्जी स्टोर होती है ऊंट के अंदर, ठीक है। हाँ।
क्लियर? चलो बेटा अभी सीरीज चल रही है पीवाईक्यू, तो धीरे धीरे सारे क्वेश्चन कराएंगे, आप परेशान ना हो, ठीक है। चलो आ जाओ आगे बात करें। नंबर फोर प्रश्न है आपके सामने, ईस्ट के विषय में, ईस्ट की बात हो रही है अब, ईस्ट के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। अब सबसे पहली बात कि मैम ईस्ट होती क्या है, तो बेटा ये जो ईस्ट होती है ना, ये एक तरीके का कवक है। क्या है बेटा ये? एक तरीके का कवक। मैम जी कवक क्या होते हैं? तो बेटा कवक ऐसे पौधे हैं जो प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते, मतलब इनको पौधों की कैटेगरी में रखा ही नहीं गया। तो ईस्ट क्या है बेटा? एक तरीके का जगत है। ये जो कवक है ना, ये भी एक तरीके का जगत है, ठीक है। इस जगत की खासियत ये है प्यारे बच्चे कि ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते। कभी भी आपको पूछ ले कि कौन से जगत के ऐसे पादप हैं जो प्रकाश संश्लेषण नहीं करते, तो आप लोग बताओगे कवक। इनको पादप ही मान लेते हैं कई बार, बट ऐसे पादप जो प्रकाश संश्लेषण नहीं करते, ठीक है। अब क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते तो इनको किस जगत में रख दिया? इनको कवक जगत में रख दिया गया है। ईस्ट को, मशरूम को, मशरूम तो अब तुमने देखा है सभी बच्चों ने, खाते भी हो मशरूम, ये सब इसी में आते हैं कवक की कैटेगरी। तो ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं प्यारे बच्चे, ठीक है। दिखते प्लांट के जैसे हैं, दिखते पादपों के जैसे हैं, बट क्या नहीं करते? प्रकाश संश्लेषण नहीं करते। जैसे कभी कोई तुमसे पूछ ले कि आज तुम्हारे घर में क्या सब्जी बनी है, तो तुम बोलोगे आज हमारे घर में मशरूम बना है। तो बेटा आलू, टमाटर, ये सब तो सब्जियां हैं, पादप हैं, लेकिन मशरूम कोई सब्जी या कोई पादप नहीं है, ये होता है कवक। तो खाते हैं इसको, अच्छा होता है, प्रोटीन कैल्शियम होता है इसमें। तो मशरूम भी किसकी कैटेगरी में आता है? कवक की कैटेगरी में ही आता है। तुमने सांप की छतरी देखी है कभी, जैसे होती है, है ना? हाँ वैसे, ठीक है। पानी संचित होता है, कुबड़ में पानी संचित नहीं होता बेटा, पानी तो डिसेंडिंग लाइम के अंदर संचित होता है बेसिकली, ठीक है। चलो आओ, तो अब हम आगे बात कर रहे हैं कि ईस्ट के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला कथन क्या है? ईस्ट एक कोशिकीय है। ईस्ट तेजी से गुणा गुणा करके नई ईस्ट बनाता है और श्वसन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करता है। ईस्ट एक लंबे समय तक निष्क्रिय रहता है, रह सकता है। ईस्ट विखंडन द्वारा जनन करता है। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट ईस्ट के बारे में गलत है? अब एक बच्चा पूछ रहा है मशरूम क्या होता है? बेटा जी मशरूम तुमने देखे नहीं है? सब सब्जी वाला आता है उसके पास भी होते हैं मशरूम, ऐसे ऐसे करके होता है स्ट्रक्चर जिसको तुम आ, सब्जी के रूप में खाते हो। तो ये है प्यारे बच्चे जो मशरूम होता है, ठीक। नेट पे डाल के देखना, आ जाएंगे। आ जाओ आगे बात करते हैं। अब देखो ईस्ट के बारे में जब बात चल रही है तो बेटा यहाँ पे जो आपका ऑप्शन सही होगा वो हो जाएगा डी, क्योंकि ये ईस्ट की क्वालिटी नहीं है। ईस्ट जो रिप्रोडक्शन करता है वो फीजन द्वारा नहीं करता, ईस्ट में रिप्रोडक्शन होता है बडिंग के द्वारा प्यारे बच्चे, बडिंग यानी ईस्ट करता है मुकुलन। अब मैम मुकुलन क्या होता है, तो देखो बड़े ध्यान से सुनना।
बड़े ध्यान से सुनना एक चीज, देखो मान लीजिए ये कोई ईस्ट है बेटा, ये कोई ईस्ट है, ऐसी सी दिखेगी तुम्हें ईस्ट। जब ये अपनी संख्या को बढ़ाती है, ये एक ईस्ट है, अब इसे बहुत सारी ईस्ट बनानी है, तो ऐसे इसी में से छोटे छोटे ऐसे ईस्ट निकलते रहते हैं, ऐसे छोटी छोटी संरचनाएं से निकलती रहेंगी इसमें। इसी को कहते हैं मुकुलन, इसी को कहते हैं बेटा मुकुलन यानी बडिंग। तो ईस्ट जब अपनी जनसंख्या को बढ़ाता है, ईस्ट जब प्रजनन करता है, ईस्ट जब रिप्रोडक्शन करता है, तो बेटा वो बडिंग द्वारा करता है। जबकि आपको फोर्थ ऑप्शन में क्या दे रखा है, फीजन यानी कि विखंडन द्वारा करता है। तो ये गलत स्टेटमेंट है। वही आपको पूछ रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट सत्य नहीं है। क्लियर? तो भाई ये वाला स्टेटमेंट सत्य नहीं है ईस्ट के बारे में, बाकी सब ठीक है। ईस्ट एक कोशिका है बेटा, एक ही कोशिका से बना हुआ है, एक माइक्रोस्कोप में दिखेगा। Yeast multiply rapidly to form new yeast and reproduce carbon dioxide, ठीक है, बहुत अच्छी बात है ये भी, बहुत जल्दी जल्दी अपनी जनसंख्या को बढ़ाता है ये। अच्छा, तुम बनाना चाह रहे हो इडली या डोसा, अब तुमने इडली और डोसा बनाने के लिए चावल और दाल को पीस कर रख दिया, अब तुम चाहते हो उसमें खमीर उड़ जाए, उसमें देखा है तुमने कभी खमीर उठता हुआ ऐसे, मतलब इतना सा पेस्ट इतना ज्यादा हो जाएगा फूल के, ठीक है। तो तुम क्या करोगे, एक चम्मच ईस्ट का पाउडर आता है बाजार से, उसको भर के डाल देना उसमें, तो तुम देखोगे तीन चार घंटे बाद वो आपका पेस्ट ऐसे हो जाएगा ऊपर उफान की तरह उफन कर आएगा। तो वही तो है खमीर, एक तीन चार घंटे में वो पेस्ट इतना ज्यादा कैसे उफन गया, क्योंकि उसमें जो ईस्ट का पाउडर डाला था उस ईस्ट ने अपने आप को इतना ज्यादा डिवाइड करना शुरू कर दिया, इतनी जल्दी से उसने डिवाइड करा कि भैया जो वो था पूरा पेस्ट वो एकदम फ्लफी हो गया, एकदम स्पंजी हो गया, ठीक है। तो ईस्ट बहुत जल्दी से रैपिडली मल्टीप्लाई करता है अपने आप को, और जब ये मल्टीप्लाई करेगा ना तो तुम देखना उस पेस्ट में बुलबुले से बनेंगे, बुलबुले से, बुलबुले से बन जाएंगे। वो बुलबुले किसके कारण आएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। क्या आते हैं बेटा, बुलबुले, बुलबुले जो आते हैं उसमें, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण। तो ईस्ट जब श्वसन करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है। ईस्ट के बारे में एक पॉइंट और याद रख लेना, क्या यहीं पे लिखवा देती हूँ जहां पे मैंने इसका स्ट्रक्चर लिखवाया है। ईस्ट ना प्यारे बच्चे, जब ये अवायवीय श्वसन करता है, अवायवीय श्वसन, ईस्ट में कैसा श्वसन होता है भाई, अवायवीय श्वसन होता है। किसकी बात चल रही है, ईस्ट की। ईस्ट में एन एरोबिक रेस्पिरेशन होता है। अब ये एन एरोबिक रेस्पिरेशन जब करती है ईस्ट बेटा, तो याद रखना ये निकालती है एथेनॉल, एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये निकलते हैं इसके अंदर से। ये भी पूछा जा सकता है आपको, एथेनॉल या एथिल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड, वही आपको लिख रखा है यहाँ पे कि भाई क्या निकालता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है, ठीक है। ईस्ट कैन रिमेन डोमिनेट, कई समय, बहुत समय तक ये स्थिर अवस्था में भी रह सकता है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका सही। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? पांचवा प्रश्न, नीचे दो सूचियां दी हुई हैं आपको, सूची एक सूची दो। अब इनको मिलाना है आप लोगों को, ठीक है। जैसे वृक्ष पतान क्या होते हैं ये बताना है, अपघटक किसको कहते हैं ये बताना है, ह्यूमस क्या होता है ये बताना है, और साही क्या है ये बताना है। तो अगर हम सबसे पहले वृक्ष वितान की बात करें तो ये होती है पेड़ों की बड़ी बड़ी शाखाएं, वही जो पेड़ों से लटकी हुई लताएं होती हैं, ब्रांचेस, क्या बोल सकते हैं इनको? ब्रांचेस बोल सकते हो। तो ये होती हैं भाई ब्रांचेस, क्या होती हैं? बड़े वृक्ष की शाखाएं। अपघटक होते हैं डीकम्पोजर, डीकम्पोजर प्यारे बच्चे, डीकम्पोजर। अब डीकम्पोजर क्या होते हैं? जो सड़ी गली चीजों को खत्म कर दे। जैसे कोई जंगल में लाश पड़ी हुई है, अब तुम थोड़े दिन बाद जाकर देखोगे वो लाश वहां से गायब हो जाएगी। क्यों गायब हो गई? क्योंकि उस लाश को बैक्टीरियाओं ने मिट्टी में मिला दिया पूरी तरीके से, इतने छोटे छोटे पार्टिकल कर दिए उसके कि वो लाश सारी प्रोटीन, उसका कार्बोहाइड्रेट मिट्टी में घुल गए जाकर। तो ये काम करते हैं सूक्ष्म जीव, जैसे कि बैक्टीरिया, इनको बोलते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। चलो आओ, ह्यूमस क्या होता है बेटा? ह्यूमस क्या होता है? तो जो ह्यूमस होता है ना, ये होता है पादप और जंतुओं का मृत ऊतक। भाई कोई जंतु मर गया, कोई पादप पत्ती वगैरह सूख गई पेड़ की, तो वो मिट्टी में मिल जाएंगी, तो वो उसके सारे पोषक पदार्थ मिट्टी में मिल गए। उसी मटेरियल को, जो मिट्टी बनी है अब उसी मटेरियल को बोलते हैं ह्यूमरस, ह्यूमस, ठीक है। साही क्या है बेटा? एक तरीके का जंतु है ये, एक तरीके का जंगली जंतु। तो आ जाओ मिला दो, फर्स्ट का फोर्थ है और फर्स्ट का फोर्थ आपको एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है यहाँ। फर्स्ट का फोर्थ हो गया और बी का क्या हो गया? थर्ड हो गया, ठीक है, और थर्ड का हो गया फर्स्ट एंड डी का हो गया सेकंड। बिल्कुल सही, आपका सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाए, ठीक है। ठीक, आप नाम नहीं लेती हैं मैम, बेटा किसका नाम लूं? अमित जी आपका नाम लूं क्या? ये आओ आओ भाई, आ गए, आओ भाई, ले दिया, आप तो खुश हो गए होगे। अब आ जाओ यहाँ पर। छठवां प्रश्न है भाई, ईस्ट का उपयोग उत्पादन में किया जाता है। ईस्ट का उपयोग कौन कौन से उत्पादन में करते हैं भाई बताएंगे? दही जमाने में, चीनी बनाने में, साधारण नमक बनाने में या अल्कोहल बनाने में। ईस्ट के बारे में अभी भी बात करी थी, तो ईस्ट से बड़े सारे क्वेश्चन आते हैं। तो बताओ बेटा ईस्ट का उपयोग कहाँ करते हैं हम लोग? जल्दी से, दही बनाने में, डी, कई बच्चे बोल रहे हैं डी, बिल्कुल बहुत बढ़िया। तो ईस्ट का उपयोग करते हैं अल्कोहल बनाने में। अभी अभी बताया था ना, ईस्ट एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड निकालती है, या एथिल अल्कोहल। अल्कोहल मतलब वही किण्वन की क्रिया द्वारा, किण्वन जो होता है, किण्वन यानी कि इसको बोलते हैं फर्मेंटेशन। तो जब भी किसी चीज को हमें फर्म किण्वन विधि द्वारा यानी कि खमीर उठाना हो तो उसमें ईस्ट डालते हैं, ठीक है। तो लिख लेना फर्मेंटेशन की क्रिया।
फर्मेंटेशन की क्रिया द्वारा हम लोग क्या करते हैं, यीस्ट से शराब बनाते हैं। अच्छा, दही, दूध का अगर दही बनाना है तो किसका यूज करते हैं, जीवाणु का। दूध से दही बनाने में हम जीवाणु का यूज करते हैं, ठीक। और कौन से जीवाणु का, तो जीवाणु का नाम है लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस बेटा, लैक्टोबैसिलस जीवाणु है जो दूध से दही बनाने में यूज होता है। क्लियर। चलो अब चीनी तो एक तरीके की शर्करा है जो गन्ने के रस से बनाई जाती है। साधारण नमक का फॉर्मूला याद कर ले, NaCl, sodium chloride, ठीक। चलो अच्छा, एक चीज याद रखना, ये जो ईस्ट होती है ना, इसमें एक एंजाइम पाया जाता है। ईस्ट में क्या होता है बेटा, एक एंजाइम होता है, उस एंजाइम का नाम है जाइमेज, जाइमेज एंजाइम। ईस्ट में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, जाइमेज एंजाइम। ये जाइमेज एंजाइम ही अल्कोहल के किण्वन में काम आता है, ये जाइमेज एंजाइम ही अल्कोहल बनाता है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट, सातवां प्रश्न, निम्नलिखित जीवों में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बना सकता है? तो बताओ कौन है ऐसा जो प्रकाश संश्लेषण करके अपना भोजन बना सकता है? क्लास डेली लीजिएगा प्लीज बेटा। आप लोगों का मंडे ट्यूसडे वेनसडे रहा करेगी बायो की क्लास, ठीक है, और उसके बाकी के तीन दिन रहा करेगी आप लोगों की फिजिक्स की क्लास, ठीक है। क्लियर हो गई बात। और इन्हीं तीन दिन में, जैसे कि मंडे ट्यूसडे वेनसडे होता है, इन्हीं में मैं आपकी केमिस्ट्री भी कराया करूंगी, ठीक है। चलो आ जाओ, अब आगे बात कर रहे हैं कि निम्नलिखित जीवों में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बना सकता है। तो भाई वायरस, ये तो करते ही नहीं है प्रकाश संश्लेषण। शैवाल, बिल्कुल भाई शैवाल जो होती है ना, ये प्रकाश संश्लेषण करके अपना खाना बनाती है। कवक के बारे में तो मैंने अभी अभी बताया कि ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते। राइजोबियम क्या है बेटा, ये एक जीवाणु का नाम है, राइजोबियम बैक्टीरिया है, ठीक है। ये एक जीवाणु होता है, ये जीवाणु क्या काम करता है, ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, मतलब नाइट्रोजन को नाइट्राइट में चेंज कर देता है या नाइट्रेट में चेंज कर देता है, ठीक है, नाइट्रेट में चेंज कर देता है। ठीक, समझ में आ गई बात। चलो अब यहाँ से थोड़ी सी दो दो चीजें हैं जो आपको पढ़नी है। भाई जैसे वायरस है तो आपको पूछ ले वायरस के अध्ययन को क्या कहते हैं। जब हम वायरस के बारे में पढ़ते हैं, वायरस की स्टडी करते हैं, तो उसको बोला जाता है वायरोलॉजी। क्या बोलते हैं भाई, वायरोलॉजी। ये हिंदी में आएगा वायरोलॉजी, ठीक है बेटा। शैवाल का अध्ययन हम लोग करें तो शैवाल के अध्ययन को बोला जाता है फाइकोलॉजी। क्या बोलते हैं, फाइकोलॉजी। क्लियर, यही हिंदी में रहेगा। फंजाई, कवक के अध्ययन को बोला जाता है प्यारे बच्चों मायोलॉजी या माइकोलॉजी। क्या बोलते हैं भाई, माइकोलॉजी, ठीक है, माइकोलॉजी। क्लियर।
अब राइजोबियम क्या है? एक जीवाणु है, एक बैक्टीरिया है। तो जीवाणु के अध्ययन को क्या कहा जाता है? जीवाणु के अध्ययन को कहते हैं बैक्टीरियोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी, ठीक है। ऐसे ही इनकी मीनिंग हिंदी में रहेंगे और ऐसे ये इंग्लिश में रहेंगे, याद करना है आपको। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए भाई चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आठवां प्रश्न है, यहाँ पर भी आपको मैचिंग करनी है, ठीक है। तो बताओ, ईस्ट है बेटा, आलू है, शैवाल है और कवक है। इनकी जनन विधि को आपको बताना है कि कौन सा जीव कैसे जनन करता है। तो अभी अभी हमने ईस्ट के बारे में पढ़ा था और मैंने आपको बताया भी था कि ईस्ट कैसे अपने अपनी जनसंख्या को बढ़ाता है, मुकुलन द्वारा, है ना। तो बिल्कुल ईस्ट क्या करेगा? मुकुलन करेगा। आलू में होता है बेटा कायिकी जनन, यानी आलू के ऊपर एक छोटा सा आलू निकल आता है। ये आलू हो गया, इसके ऊपर छोटा आलू, इसी आलू को आप जमीन में गाड़ देते हो, फिर उसी से नया आलू का पौधा आ जाता है, है ना, तो नया आलू बन जाता है। तो कायिकी जनन हो गया, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन बोलते हैं इसको, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, प्रोपोगेशन, ठीक है, इंग्लिश में इसको बडिंग बोलते हैं, बडिंग, मुकुलन को। क्लियर? आओ देखो, शैवाल, शैवाल को इंग्लिश में बोलते हैं एल्गी। अब एल्गी कैसे रिप्रोडक्शन करती है बेटा? खंडन द्वारा, फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन बोलते हैं इसको, फ्रेगमेंटेशन प्यारे बेटा, ठीक है। तो फ्रेगमेंटेशन। कवक करते हैं बीजाणु जनन, बीजाणु जनन मतलब स्पोर्स, यहाँ लिख रही हूँ बेटा स्पोर्स फॉर्मेशन, स्पोर्स फॉर्मेशन होता है कवक, कवक के अंदर, तो स्पोर्स फॉर्मेशन करते हैं कवक। तो आ जाओ अब हम क्या करते हैं, मैच करते हैं चीजों को। फर्स्ट का फोर्थ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, फर्स्ट का फोर्थ लगा दो, सेकंड वाला यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है, सेकंड वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है, क्लियर। आगे बात करें बेटा, एग्रीकल्चर वाले नहीं, बेसिकली जिनको साइंस आती है, मैथ्स और साइंस स्ट्रीम वाले कर सकते हैं इस प्रैक्टिस सेट को, ठीक। आओ नेक्स्ट, मछली के बारे में देखो भाई, मछली के बारे में भी क्वेश्चन आया था कि मछलियों में क्लोम का कार्य क्या होता है। भाई तुम्हें पता है मछली जब रेस्पिरेशन करती है, मछली जब सांस लेती है बेटा तो कैसे लेती है? मछली में जो श्वसन की क्रिया होती है ना, वो होती है गिल्स के द्वारा, यानी कि गलफेड़ों के द्वारा। अब मछली में जो गलफेड़े होते हैं ना, ये गलफेड़े क्या काम करते हैं? जल में अपशिष्टों को उत्सर्जित करते हैं, वायु में ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं, जल में उपस्थित पोषकों को अवशोषित करते हैं, या जल में उपस्थित विलय यानी घुलनशील ऑक्सीकृत करना या घुलनशील ऑक्सीजन को लेना, ये आपको बता रहा है। तो फेफड़ों का क्या काम होता है जल्दी बताओ। बच्चे बोल रहे हैं वायु में ऑक्सीजन ग्रहण करना। अच्छा, मछली वायु में तैरती है क्या, ये बताओ। मछली जो होती है वो पक्षी की तरह हवा में उड़ती है क्या, जो वायु से ऑक्सीजन लेगी बेटा मछली, ये बताना जरा। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। पोयम नहीं सुनी तुमने? तो मछली तो पानी में रहती है, जल में रहती है, और जल के अंदर जो घुलनशील ऑक्सीजन है बेटा उसको लेगी वो, ठीक है। तो डी ऑप्शन सही होगा। पानी में घुलनशील ऑक्सीजन लेती है जो मछली होती है, उसके गलफड़े ये काम करते हैं बेटा, और आपके गलफड़े, आपके जो लंग्स होते हैं वो ये काम करते हैं, जो आपके लंग्स हैं वो ये काम करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया सही आंसर? फोर्थ, ठीक है। अच्छा, जब मछली है तो मछली को किस वर्ग में रखा गया है? तो मछली आती है पिसीज वर्ग में, पिसीज, ठीक है। पिसीज को बोलते हैं मत्स्य वर्ग, मत्स्य, ठीक है, क्लियर। तो पिसीज वर्ग में आती है मछलियां। अब मछली एक ऐसी मछली है जो मच्छर का लार्वा खाती है, उसको भी याद रखना, मच्छर का लार्वा खाने वाली मछली। तो मच्छर का लार्वा खाने वाली जो मछली है उसका नाम है गैम्बूशिया। क्या है भाई? गैम्बूशिया। ये एक मछली का नाम है गैम्बूशिया, ठीक। ये खाती है मच्छर का लार्वा, जैसे पानी पर मच्छर ने अंडे दे दिए, उनके लार्वे को खा जाती है ये। तो बढ़िया मछली है हमारे लिए, मच्छरों को खत्म करती है भैया, चट कर रही है मच्छरों को। और शार्क का नाम सुना है आपने? शार्क, शार्क इसको बोलते हैं डॉग फिश, डॉग फिश, कुत्ता मछली, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन भाई आपके सामने है, नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही हैं बताइए। भाई ये क्वेश्चन भी आते हैं आपको, ये ईवीएस में भी आता है और कई बार सेकंड लेवल के लिए भी पूछ लिया जाता है। पश्मीना शॉल बकरी के बालों से बनता है। अंगोरा एक प्रकार की ऊन है जो खरगोश से प्राप्त होती है। ऊंट की ऊन कारपेट बनाने में उपयोग होती है, पश्मीना ऊन खरगोश से प्राप्त होती है। तो कौन सा कथन सही है आपको ये पूछ रहा है बेटा। तो पश्मीना शॉल बहुत महंगी आती है, बकरी के बालों से बनती है बेटा, और अंगोरा एक प्रकार की ऊन है जो खरगोश से प्राप्त होती है। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसीलिए ए और बी यहाँ पे सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो किसी पर्टिकुलर टॉपिक से नहीं है, ये एनिमल से रिलेटेड या प्लांट से रिलेटेड आपके क्वेश्चन हैं जो आज के सेट में हम लोग करके चल रहे हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सी ऑप्शन सही है, याद रखना। फर्स्ट पेपर तो खैर अब आप लोग सेकंड वाले बीएड वाले दे ही नहीं सकते हो, आ, लेकिन आपको ये सेकंड लेवल में भी पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलो आओ नेक्स्ट, ग्यारहवा प्रश्न, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में बैक्टीरिया जीवाणुओं का उपयोग नहीं होता है? तो भाई जीवाणु कहाँ यूज नहीं होते ये बताओ जल्दी। नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में, दही बनाने में, डबल रोटी पकाने में या गन्ने के रस के किण्वन में, कहाँ पर आप लोग बैक्टीरिया का यूज नहीं करते हो?
जल्दी बताओ कहाँ पर हम लोग बैक्टीरिया का यूज नहीं करते हैं? तो बेटा याद रखना, डबल रोटी बनाने में हम जीवाणु का यूज नहीं करते, डबल रोटी बनाने में हम यूज करते हैं यीस्ट का। किसका बेटा? यीस्ट का, जो अभी भी बात कर रहे थे हम। जबकि नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीवाणु अभी बताया था राइजोबियम, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है राइजोबियम। कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है दलहनी, दलहनी फसलों की जड़ों में, ठीक है। तो दलहनी फसलों की जड़ों में होता है ये, फसलों की जड़ों में, यानी कि जो आपके मटर हैं, दाल है, ठीक है, मटर, दाल, चना, इन सब की जड़ों के अंदर पाया जाता है बैक्टीरिया राइजोबियम, और करता है नाइट्रोजन फिक्सेशन, यानी नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदल देगा, ठीक है। दही, दूध से दही बनाना भी बताया था जीवाणु के कारण होता है, लैक्टोबैसिलस जीवाणु लिखवाया था, ठीक है। और गन्ने के रस में भी कई बैक्टीरिया हैं जो यूज होते हैं। जबकि डबल रोटी बनाने में, डबल रोटी कैसी होती है? फ्लफी होती है, उसको बनाने में यूज करते हैं हम लोग किसका? ईस्ट का, ठीक है। ठीक है, समझ में आ गई? क्लियर बेटा? एनसीईआरटी पढ़ो अनुपम, एनसीईआरटी, ठीक। आओ आगे बात करते हैं। बारहवां प्रश्न, वाई कोई ऐसा पौधा है बेटा जिसमें क्लोरोफिल यानी हरित लवक नहीं होता, तो बताएं वाई क्या हो सकता है? Y is a plant which does not contain chlorophyll, what could be Y? बेटा बताओ वाई क्या है? एक ऐसा पौधा, आपको हिंट दे दिया है कि वाई किसी पौधे का नाम है जिसमें क्लोरोफिल नहीं है, तो वो कौन सा पौधा हो सकता है? घटपर्णी यानी pitcher plant, maple tree, Cuscuta, अमरबेल या शैवाल? जल्दी बताएं कौन सा हो सकता है। बारहवें का सी बोल रहे हैं बच्चे, बारहवें का सी बिल्कुल सही है भाई, तो लगा दो भाई कस्क्यूटा, अमरबेल। ये जो अमरबेल है ना, ये होती है पूर्ण तना परजीवी, पूर्ण तना परजीवी, ठीक है, ठीक है, कंप्लीटली स्टेम पैरासाइट है बेटा, ये कंप्लीटली स्टेम पैरासाइट है। अब स्टेम पैरासाइट क्या होता है मैम जी? तो बेटा ये अपने आप खाना नहीं बना सकती, इसके पास भी क्लोरोफिल नहीं होता, लिखा हुआ है देखो ऊपर, क्लोरोफिल नहीं होता, ठीक है, ये खुद खाना नहीं बना सकती, तो ये दूसरे पेड़ से जाकर चिपक जाती है, दूसरे पेड़ के तने पर चढ़ जाती है, और दूसरा पेड़ जब अपने लिए खाना बनाता है उसका सारा खाना खुद खा जाती है। तो पेड़ को तो सुखा देती है और खुद मस्त रहती है, हस्त पुष्ट। ये कैसे रंग की होती है? पीली नारंगी रंग होता है इसका, पीली नारंगी सी होती है बेटा ये, और प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकती, जिस पेड़ पर रहती है उस पेड़ को सुखा देगी, पूर्ण रूप से उसका खाना खा जाएगी, इसीलिए इसको बोलते हैं पूर्ण तना परजीवी, ठीक है। चलो एल्गी की हमने बात कर ही ली थी, ये तो प्रकाश संश्लेषण वाले पौधे हैं।
मैपल ट्री, घटपर्णी, इन सब में फोटोसिंथेसिस करते हैं ये। कभी कभी पिक्चर प्लांट के पास नाइट्रोजन की कमी हो जाती है, नाइट्रोजन की कमी हो जाती है, इसीलिए नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए ये क्या खाता है? कीट खाता है प्यारे बच्चे। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो पिक्चर प्लांट होते हैं जैसे कि घटपर्णी, पिक्चर प्लांट, मांसाहारी पौधे, इनको क्यों बोल देते हैं? क्योंकि कई बार ये कीटों को खाते हैं पकड़ पकड़ कर। क्यों खाते हैं? इनमें कई बार नाइट्रोजन की कमी हो जाती है, उसको पूरा करने के लिए। अब कीटों का शरीर प्रोटीन से बना है, प्रोटीन नाइट्रोजन होती है बेटा, उसको पकड़ते हैं ये कीटों को और खाते हैं, ठीक है। ये भी आपको पूछा जाता है। क्लियर? बहुत बढ़िया। ट्वेल्व का ए नहीं होगा, ट्वेल्व का थर्ड होगा प्यारे बच्चे, अनवी बेटा, ठीक है। तो थर्ड यहाँ पे कस्क्यूटा होगा सही। अच्छा, एक होता है अधिपादप, अधिपादप, अधिपादप बोलते हैं एपीफाइट। एपीफाइट क्या होते हैं बेटा? एपीफाइट का एग्जाम्पल है ऑर्किड। ऑर्किड के बारे में सुना है? ऑर्किड ऐसे पौधे जो दूसरे पौधों पर उगे उनको बोलते हैं अधिपादप। अधि का मतलब ऊपर, पादप मतलब पादप, जो दूसरे पादपों के ऊपर उगे। जैसे ऑर्किड, ऑर्किड ना आम के पेड़ पर उगता है बेटा, आम के पेड़ पर उगता है ये ऑर्किड, आम के पेड़ पर ही लगा हुआ होता है और फूल से खिले होते हैं आम के पेड़ के टहनियों पर। देखना कभी नेट पे सर्च करके, ये होता है ऑर्किड, ठीक है। समझ में आ गई? फोर्थ नंबर डाउट रह गया मैम। फोर्थ नंबर कौन सा? फोर्थ क्वेश्चन का डाउट रह गया, पहले एक बार कर लेते हैं फिर कंप्लीट करेंगे आगे। कौन सा डाउट रह गया फोर्थ का? फोर्थ का फोर्थ ही है बेटा, ठीक है। चलो आ जाओ, आगे बात कर रहे हैं अब हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं। तो यहाँ से इतनी चीजें हैं जो याद रखना। एक चंदन होता है प्यारे बच्चे, चंदन का पेड़ सुना है? चंदन, चंदन जो होता है ये क्या होता है? आंशिक, आंशिक जड़ परजीवी, आंशिक जड़ परजीवी, ठीक है। चंदन का पेड़ भी अकेले सरवाइव नहीं कर सकता, दूसरे पेड़ उसके पास होते हैं तब वो सरवाइव करता है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, रेशम कीट के जीवन चक्र और रेशम फाइबर के उत्पादन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको पूछ रहा है। तो भाई रेशम कीट सिल्क वॉर्म के बारे में भी पूछ लिया गया है प्रश्न। पहला क्या है? रेशम फाइबर कैटरपिलर द्वारा स्रावित प्रोटीन होते हैं। रेशम कीट के कोकून रेशम का धागा प्राप्त किया जाता है। रेशम कीट में लार्वा को कैटरपिलर कहते हैं या प्यूपा कोशित विकसित होकर कैटल कैटरपिलर बन जाता है। तो कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको कहना है। तो भाई यहाँ पर भी फोर्थ वाला स्टेटमेंट सही नहीं है।
इसमें क्या कह रहा है, प्यूपा कैटरपिलर में विकसित होता है, जबकि ये गलत है बेटा। कैटरपिलर विकसित होकर, कैटरपिलर जो होता है ये विकसित होकर प्यूपा बनाता है। समझ में आई बात? उल्टा दे दिया है इसके अंदर, इसीलिए फोर्थ वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, ईस्ट खमीर है जो कि एक कवक है। हाँ जी बेटा बिल्कुल सही बात, ईस्ट खमीर है और खमीर क्या होते हैं, यानी कि ईस्ट का ही दूसरा नाम खमीर भी है बेटा, और ईस्ट या खमीर कवक की कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, सेरोलॉजी क्या हुआ प्यारे बच्चे? हाँ तो प्यूपा टू कैटरपिलर नहीं होगा, कैटरपिलर टू प्यूपा होगा। देखो क्या स्टेज रहती है, इधर देखो, सबसे पहले बना एग, लार्वा, ठीक है, फिर यहाँ पे आपका जो कैटरपिलर होता है, कैटरपिलर, और उसके बाद प्यूपा, ऐसे करके। और यहाँ पे क्या कहते हैं, प्यूपा से कैटरपिलर, प्यूपा कशित विकसित होकर कैटरपिलर बन जाता है। ठीक है, ये नहीं है सीक्वेंस, क्लियर? चलो आ जाओ। हाँ जी मैथ साइंस आता है, बिल्कुल आता है। आओ नेक्स्ट फोर्टीन प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए भाई, सही कथन चुनो जल्दी से। किस किस के बारे में? गेहूं के बारे में और घास के बारे में। समान प्रकार की जड़ें परंतु पत्तियों में सिराविन्यास भिन्न भिन्न होते हैं। समान प्रकार की जड़ें और पत्तियों में सिराविन्यास भी भिन्न समान होते हैं। भिन्न भिन्न प्रकार की जड़ें और पत्तियों के सिराविन्यास भिन्न भिन्न होते हैं। भिन्न प्रकार की जड़ें परंतु पत्तियों के सिराविन्यास समान होते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि मैम जी गेहूं और घास ये कैसे पौधे हैं? तो बेटा ये बात याद रखना, ये दोनों के दोनों मोनोकोट प्लांट है, मोनोकोट, एक बीजपत्री पौधे हैं। अब एक बीजपत्री पौधे कैसे होते हैं? ऐसे पौधे जिनके अंदर केवल एक ही बीजपत्र हो। अब गेहूं का दाना है, गेहूं का दाना जब तुम देखोगे तो क्या वो दो बराबर भागों में ऐसे टूटेगा? तुम बोलोगे नहीं मैम, वो तो बराबर भागों में नहीं टूटता। मैं बोलूं मटर, मटर को ऐसे छीलना, मटर को और मटर के दाने को ऐसे प्रेस करना, दो भागों में टूट जाता है मटर। तो मटर क्या हो गया? डाइकोट। तो जिसका बीज ऐसे दो भागों में टूटे वो हो गया डाइकोट, जिसका बीज एक ही रहे वो हो गया मोनोकोट। तो गेहूं और घास दोनों मोनोकोट है। और मोनोकोट पौधों के अंदर जो जड़ें होती हैं बेटा, जो जड़ें होती हैं वो होती हैं रेशेदार जड़ें। कैसी जड़ें होती हैं? रेशेदार, फाइब्रस, फाइब्रस रूट होती हैं। कभी गेहूं को उखाड़ना, उखड़ेगा ना, पूरी मिट्टी का डला सा निकल, मिट्टी अपने अंदर बांध कर जब वो उखड़ेगा, पूरी इसकी जड़ों के नीचे ना ऐसे ऐसे फाइबर से निकले होंगे बहुत सारे, ऐसे ऐसे, उन पे मिट्टी लगी हुई होगी, तो ये होती है फाइब्रस रूट। ठीक, तो घास की भी ऐसी होती है और गेहूं की भी। दूसरा पत्ती की बात करें तो पत्तियों के अंदर होता है समानांतर क्रम, समानांतर क्रम पाया जाता है पत्तियों में, यानी कि कुछ इस तरीके से, ऐसे ऐसे, ये ये ये, तुमने देखी होगी गेहूं की पत्ती, समानांतर चलते हैं। ये जो आप लोगों की वेन होती है, शिराएं, तो बिल्कुल वही समान प्रकार की जड़ें होंगी और पत्तियों के सिराविन्यास भी समान होंगे। जब दोनों ही मोनोकोट है तो एक जैसी चीजें होंगी दोनों में, तो बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सही। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई, सही हो जाएगा। आ जाओ आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन चक्र के विभिन्न चरण नीचे दिए गए हैं भाई। तो नाइट्रोजन चक्र के विभिन्न क्रम दिए हुए हैं। अभी इस बार भी जो सीटेट हुआ था नाइट्रोजन स्थिरीकरण के ऊपर क्वेश्चन वहां भी आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये चरण दिए हुए हैं, इनको अच्छे से याद करना बेटा। देखो पहला चरण है गैसीय नाइट्रोजन यौगिकों का वर्षा द्वारा मृदा में जाना, वायुमंडलीय नाइट्रोजन का बिजली से टकराना, जीवाणु नाइट्रोजन के यौगिकों को गैसीय नाइट्रोजन में परिवर्तित करते हैं, या पौधे नाइट्रोजन यौगिकों को अवशोषित कर लेते हैं, या पशु पौधों को ग्रहण करते हैं और नाइट्रोजन के यौगिक शरीर से बाहर उत्सर्जित करते हैं। तो बेटा ये सीक्वेंस में लगाना है आपको। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले वायुमंडलीय नाइट्रोजन बिजली से टकराएगी, भड़ुम, बिजली जो चमकती है, ये पहला स्टेप। उसके बाद क्या होगा, गैसीय नाइट्रोजन यौगिक का वर्षा द्वारा मृदा में आ जाना। फिर बारिश होगी तो जो गैसीय फॉर्म में नाइट्रोजन है वायुमंडल में, वो वर्षा के पानी के साथ नीचे आ जाएगी। ठीक है, आ गई। फिर क्या होगा प्यारे बच्चे, पौधे नाइट्रोजन यौगिकों को अवशोषित कर लेंगे, पौधों के अंदर चली गई, नाइट्रोजन यौगिकों को अवशोषित कर लिया। फिर आप लोगों का पशु पौधों को ग्रहण करते हैं और नाइट्रोजन के यौगिक शरीर से बाहर उत्सर्जित करते हैं। पौधों की पत्तियां खा ली गाय ने, भैंस ने, गोबर कर दिया, फिर उनके गोबर में आ गए वो नाइट्रोजन। फिर क्या होगा बेटा, जीवाणु क्या करेंगे, जीवाणु नाइट्रोजन के यौगिकों को गैसीय नाइट्रोजन में परिवर्तित कर देंगे। तो ए वाला ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा, ये सीक्वेंस होगा यहाँ पर, ए सही हो जाएगा बेटा। ठीक है, तो ये सीक्वेंस जरूर याद रखना, इनमें से कोई सा भी एक स्टेटमेंट दे देता है। इस बार भी पूछा था सेकंड पेपर के अंदर नाइट्रोजन के बारे में। ठीक है, चलो आ जाओ नेक्स्ट। किसी भोजन के नमूने में प्रोटीन की उपस्थिति को जांच करने के लिए क्या डालते हैं? बेटा अगर आपको पता है कि कोई ऐसा खाना है जिसमें प्रोटीन है, जैसे सोयाबीन प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स होता है, तो उसमें सोयाबीन में प्रोटीन है, इस चीज़ की जांच करने के लिए हम क्या करेंगे, सोयाबीन में कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा डाल देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि इसके अंदर क्या होती है भाई, प्रोटीन होती है। तो प्रोटीन की जांच के लिए कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा मिला देंगे। अब आपको पूछ ले कि आपको स्टार्च का परीक्षण पूछ ले, किसी में स्टार्च है, स्टार्च की जांच करने के लिए क्या करेंगे, तो आयोडीन डाल दो बेटा, आयोडीन परीक्षण करेंगे, ठीक है, आयोडीन परीक्षण। अगर हमें ये पता लगाना है कि किसी खाने में स्टार्च है, जैसे चावल से नहीं निकलता स्टार्च, सफ़ेद सफ़ेद, आलू से निकलता है स्टार्च, तो किसी खाने में अगर स्टार्च है ये पता लगाना है तो उसमें आयोडीन डाल दो, उससे पता चल जाए। आयोडीन कैसा कलर देगी, नीला बैंगनी, नीला बैंगनी रंग देगी बेटा। अगर नीला बैंगनी रंग हो जा रहा है तो समझो में क्या है, स्टार्च। ठीक, तो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। अधिकांश पौधे मिट्टी से नाइट्रोजन निम्नलिखित रूप में प्राप्त करते हैं। तो देखो एक ना एक क्वेश्चन एक ना एक सेट में नाइट्रोजन से आया ही आया है। तो बेटा बताओ जल्दी, अधिकांश पौधे जो होते हैं वो मिट्टी से नाइट्रोजन किस रूप में लेते हैं? मुक्त नाइट्रोजन के रूप में, नाइट्रिक अम्ल के रूप में, नाइट्राइट्स के रूप में या नाइट्रेट के रूप में? मैं बार बार बताती चल रही हूँ, नाइट्रेट के रूप में लेते हैं, नाइट्रेट के रूप में लेते हैं। ठीक है, हाँ जी, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। आ जाओ, दो प्रश्न और हैं, कर लो इनको। अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से जीवों का कौन सा युग्म बडिंग यानी मुकुलन द्वारा प्राप्त प्रजनन करता है? तो देखो मुकुलन के ऊपर कितने क्वेश्चन आए हैं, है ना। तो ये जो आपके प्रीवियस ईयर है, मैं छांट छांट कर लाई हूँ। तो देखो मुकुलन के ऊपर कितने क्वेश्चन आए हैं। ये भी प्रश्न था कि बताओ कौन है जो मुकुलन द्वारा प्रजनन करता है। तो हमने ईस्ट के बारे में तो पढ़ ही लिया था अभी अभी, है ना, और बेटा साथ में हाइड्रा भी है, तो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। तो बात करें जब ईस्ट की, अभी अभी पढ़ा हमने, साथ में हाइड्रा, हाइड्रा बेटा एक जंतु है, हाइड्रा क्या है, एक जंतु है। तो ये दोनों के दोनों जब रिप्रोडक्शन करते हैं तो बडिंग द्वारा करेंगे, बडिंग द्वारा। ठीक है, अगर बात करें इसकी अमीबा की, एक सेकेंड का है, स्टूडियो से आ रहा है। अगर बात करें अमीबा की और पैरामीशियम की, तो ये करते हैं द्विविखंडन, द्विविखंडन, बाइनरी फ्यूजन बोलते हैं जिसको, बाइनरी फ्यूजन, बाइनरी फ्यूजन। ठीक है, ठीक, समझ में आ गई बात, आगे बढ़े, चलिए अब लास्ट क्वेश्चन है भाई आज का, सेकंड लास्ट। पक्षियों में निम्नलिखित में से कौन सा अंग नहीं पाया जाता? ये बर्ड्स के बारे में पूछ लिया कि भाई पक्षियों में कौन सा अंग नहीं होता है। अगर हम बर्ड्स की बात करें तो पक्षियों में भाई मूत्राशय नहीं होता, पक्षियों में ब्लैडर नहीं होता, मूत्राशय नहीं होता है, जबकि ये सारे ऑर्गन आपको पक्षियों में मिलेंगे। पक्षियों में ब्लैडर नहीं होता, मूत्राशय नहीं होता। ठीक है, चलो अच्छा, पक्षी का अध्ययन क्या होता है? पक्षियों का अध्ययन, अगर पक्षियों के अध्ययन की बात करें तो पक्षियों का अध्ययन कहलाता है ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी। ठीक है, तो पक्षियों का अध्ययन होता है ऑर्निथोलॉजी।
क्लियर? ऑर्निथोलॉजी होता है पक्षियों का अध्ययन। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट प्रश्न है बेटा। ठीक, निम्न में से कौन सा एक कोशिकीय जीवों का समूह है? कौन कौन एक कोशिकीय है बताओ? सिंगल सेल्यूलर, जिसमें एक ही सेल है, बताओ जल्दी से। सिंगल सेल्यूलर कौन कौन है भाई? सिंगल सेल्यूलर एक कोशिकीय कौन कौन है? यीस्ट भी है, हाइड्रा भी है, अमीबा भी है, हैं? तो देखते चलो क्या क्या है भाई। हाइड्रा एक जंतु है लेकिन ये बहुकोशिकीय है। ठीक, समुद्री एनिमोन बेटा बहुकोशिकीय है। यीस्ट, अमीबा, बैक्टीरिया ये बिल्कुल सही, जबकि हाइड्रा मैंने बता ही दिया बहुकोशिकीय है। सी एनिमोन बहुकोशिकीय है, ठीक है। पैरामीशियम एक कोशिकीय है, जबकि आपको तीनों एक कोशिकीय पूछेगा तो थर्ड ऑप्शन जो है आप लोगों का क्या हो जाएगा भाई, सही। समझ में आ गई बात? चलो बहुत बढ़िया। तो ये कुछ बेहतरीन ऐसे प्रश्न थे जो आपको लास्ट ईयर एग्जाम्स जो भी हुए हैं उनमें पूछे गए हैं बेटा, ठीक है। तो मिलते हैं कल एक और नए प्रैक्टिस सेट के साथ, कुछ और ऐसे प्रश्न के साथ जो आपको एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, ठीक है बेटा। तो तब तक के लिए इजाजत इजाजत दें सभी बच्चे, अपना ध्यान रखें, खुश रहें, हेल्दी रहें, सुरक्षित रहें और अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। आपको प्रैक्टिस सेट या ये सेशन कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। कितना आप लोगों ने स्कोर करा वो भी आप लोगों को बताना है। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।